नमस्कार, मैं Amarendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, Jharkhand news and analysis में आपका स्वागत है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि राज्य के अंदर पंचायत चुनाव को लेकर सरकार क्या तैयारियां कर रही है। दरअसल पिछले दिनों ये बातें निकलकर सामने आ रही थी कि आलमगीर आलम साहब ने पंचायत चुनाव को लेकर जिस तरीके से बातें कही थी उससे एक कंफ्यूजन भी निकलकर सामने आया था। राज्य के अंदर तमाम तरीके की अफवाहें चरम पर थी। लोग ये जानना चाहते थे कि क्या पंचायत चुनाव भी दलीय होगा। दलीय पंचायत चुनाव को लेकर लगातार बातचीत हो रही थी, लेकिन अब स्थिति स्पष्ट कर दिया गया है। Jharkhand सरकार के कद्दावर मंत्री आलमगीर आलम साहब, इन्होंने कहा है कि देखिए, दलीय चुनाव कराने का कोई भी सरकार का निर्णय नहीं है और ऐसी कोई भी बात नहीं है। दरअसल त्रिस्तरीय पंचायत व्यवस्था जो Jharkhand में इस वक्त लागू है, अलग-अलग समितियों के अध्यक्षों के सहारे जो है, खास करके अगर देखें मुखिया, उसके अलावे प्रमुख और उसके अलावे आप सभी जानते हैं कि जिला परिषद। राज्य के अंदर पैंतालीस सौ बासठ पंचायतें हैं, दो सौ चौंसठ पंचायत समिति, 24 जिला परिषद के सहारे Jharkhand में ये चीजें निकलकर सामने आ रही है। दोस्तों, यहां पर दो महत्वपूर्ण चीज मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा। राज्य के अंदर जिला लेवल से लेकर ग्रामीण क्षेत्रों की सरकार के बारे में, पंचायत व्यवस्था के बारे में तरह-तरह की बातचीत होते रहती है। आइए हम बारी-बारी से इसको जानने का प्रयास करते हैं कि अब आने वाले दिनों में क्या चीजें सरकार तैयारी कर रही है। देखिए, बूथ स्तर पर बूथ जहां पर वोट डाले जाएंगे उसकी पूरी सूची बनाई जा रही है और इस बार जो एक्सटेंड किया गया था उसमें मुखिया को उतने अधिकार जो हैं, ढाई लाख तक की योजनाओं को स्वीकृति करने का जो अधिकार था उसमें भी और ज्यादा शक्ति मुखिया को मिल सकती है। यह तो वक्त बताएगा। दो तीन चीजें मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा कि 2010 से जब पंचायत चुनाव की शुरुआत Jharkhand में हुई थी, 2015 उसके बाद जो है चुनाव हुआ था और उसके बाद फिर पुनः पांच साल के बाद जनवरी दो हज़ार एक, बीस में जो है चुनाव होने थे। लेकिन हालांकि मैं यहाँ पर दो तीन चीजें बताना चाहूंगा, खास करके 2015 से 2020 लास्ट में चुनाव होने थे। जनवरी 2021 तक जब कुछ पता नहीं चला कोरोना काल के कारण, तो फिर कहीं ना कहीं ये चीजें उठने लगी कि कब चुनाव होंगे। अब इसको लेकर तैयारियां जोरों पर है। हालांकि कार्यकारी समितियां जो बनाई गई है, जिसको कि अधिकार दिया गया है, उसके बारे में आलमगीर आलम साहब ने स्पष्ट कर दिया कि विकास के जो कार्य हैं वो नहीं रुकेंगे।
तो विकास के कार्य नहीं रुकेंगे, ये अच्छी बात है, नहीं ही रुकना चाहिए, लेकिन इस कार्यकारी समिति का क्या होगा? चुनाव होने के बाद यह कार्यकारी समिति अपने आप भंग हो जाएगी और जल्द ही इस पर जो है एक बड़ा अपडेट मैं अपने तमाम दर्शकों को देने वाला हूं। सरकार अगर शक्तियों में कुछ बदलाव करती है समितियों के अध्यक्षों की, तो फिर वो सारी चीजें मैं आपके समक्ष रखने का प्रयास करूंगा। आइए दोस्तों, हम बात कर लेते हैं कैबिनेट की बैठक 24 तारीख को प्रस्तावित है। क्या है इसका एनालिसिस? देखिए, कैबिनेट की बैठक एक ऐसी बैठक होती है जिससे कि सरकार के रुख का पता चलता है अलग-अलग विषयों पर। कैबिनेट की बैठक में कैबिनेट के अलग-अलग मंत्री जो हैं एक साथ बैठते हैं। सरकार के भविष्य की योजनाएं, सरकार किस तरीके से चलेगी, सरकार क्या सोचती है, सरकार तक क्या बातें पहुंच रही है, सरकार विधानसभा के इस सत्र में क्या चीजें लेकर आएंगी, इन तमाम चीजों पर चर्चा के लिए 24 तारीख को कैबिनेट की महत्वपूर्ण बैठक प्रस्तावित है। मानसून सत्र को लेकर चूंकि बहुत सारे तरह के अभी, अभी आपको मैंने बताया था पहले भी कि अनुपूरक बजट जो है वो भी लाया जाएगा, अलग-अलग विभागों के लिए जो पैसे हैं उनको भी दिया जाएगा ताकि विकास के कार्य जो है वो नहीं रुके। मानसून सत्र पर सबकी निगाह दो सिरे से होगी। एक तो नियोजन नीति को लेकर जिस तरीके से बीजेपी ने आरोप लगाया, कोर्ट जाने की बात कही, तो जो भी करना है कर लीजिए अभी फिलहाल, क्योंकि आगे जो है अगर विद्या अभ्यर्थियों की नियोजन जो है हो जाती है, नियुक्तियां हो जाती है, फिर कोई कोर्ट चला जाएगा, फिर उनकी नियुक्तियां रद्द होने लगेंगी, फिर वही तमाशा, फिर वही खेल Jharkhand में कब तक चलेगा। जो भी करना है कर लीजिए, विषय जो भी है दोनों पार्टियों को, खास करके सत्ताधारी दल और विपक्ष, तमाम लोगों को बैठकर जो है इस पर चर्चा करनी चाहिए। 24 तारीख को कैबिनेट की बैठक प्रस्तावित है। इसमें मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट पर मंजूरी ली जाएगी, क्योंकि इसको स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता साहब ने मंजूरी दे दी है। तो इस खबर का एनालिसिस आप इस तरीके से कर सकते हैं। कई लोग कह रहे हैं कि मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट तो ठीक है, लेकिन अगर डॉक्टर सही तरीके से इलाज नहीं करते हैं, अगर इलाज में लापरवाही की बात सामने आती है, तो फिर उसका भी कोई नियम कानून होना चाहिए। जी हाँ, होना तो जरूर चाहिए, क्योंकि बहुत सारे जगहों से ये जब शिकायतें आती है कि डॉक्टरों ने अपना काम ठीक तरीके से नहीं किया, उनको प्रोटेक्शन देना मुझे लगता है कि सही चीज है, लेकिन साथ-साथ रोगियों को भी ध्यान में रखना बहुत ही जरूरी हो जाता है। चलिए दोस्तों, एक और खबर का विश्लेषण करते हैं। बच्चों के लिए आने वाले दिनों में वैक्सीन जो है लगने की राह सुगम हो रही है। जायकोव डी, जो कि जाइडस कैडिला नामक कंपनी ने वैक्सीन बनाया है, पहली विश्व में डीएनए आधारित वैक्सीन होगी। अभी तक जो आप वैक्सीन देख रहे थे वो आरएनए आधारित वैक्सीन थी, कई जगहों पर वायरस का इस्तेमाल किया गया था और इनएक्टिवेटेड coronavirus का इस्तेमाल तो कोवैक्सीन में किया गया, लेकिन यह पहली ऐसी वैक्सीन है, कंपनी का दावा है कि यह डीएनए आधारित वैक्सीन है। शुरुआती तौर पे छियासठ प्रतिशत सफलता देखी गई है, लेकिन मुझे लगता है कि जब पूरे आंकड़े आएंगे, इसको फिलहाल भारत में मंजूरी दे दी गई है। लेकिन अब यहां पर मैं दो तीन चीजें बता दूं कि बच्चों के लिए वैक्सीन तो आ गई है, लेकिन बच्चों को अभी तुरंत वैक्सीन मिलना जो है मुश्किल है, क्योंकि 18 साल से नीचे के बच्चों को वैक्सीन जो है वो देने की इजाजत अभी नहीं है। तो इसमें कितना वक्त लगेगा, Alltimepublicindia की निगाह जो है वो बनी रहेगी। चलिए दोस्तों, हम बात करेंगे दिल्ली से रांची पहुंचने वाले प्रवासी लोग या फिर कुछ काम से जो लोग पहुंच रहे हैं, क्या एयरपोर्ट पर ठीक तरीके से कोरोना की जांच जो है वो नहीं की जा रही है? जो हमें खबरें मिल रही है, दिल्ली से रांची हो या बेंगलोर से रांची, अलग-अलग जगहों से जो लोग रांची पहुंच रहे हैं, जिनके पास कोविड वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट है, उनकी टेस्टिंग जो है वो नहीं की जा रही है। ये गंभीर लापरवाही हो सकती है। कल पांच जो हैं यात्री कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, हालांकि वो अपने गंतव्य तक वहां से शुरू हो गए निकलना, और जो स्वास्थ्य विभाग है उसके पास इतना भी प्लानिंग नहीं है कि अगर किसी की रिपोर्ट वो ले, सैंपल ले रहे हैं तो उनको वो रोक सके। ये भी जो है सिस्टम नहीं बन पा रहा है। लापरवाही की भी हद होती है और इन्हीं लापरवाहियों के कारण गरीबों को न जाने कितनी परेशानियां उठानी पड़ती है। आप सभी को पता होगा कि coronavirus के इस स्वरूप के बारे में जो हाल फिलहाल Jharkhand में मिला है कप्पा वेरिएंट, उसके बारे में कितनी बातचीत हुई है। दोस्तों, इससे जुड़ा हुआ अपडेट आगे भी हम आपको देते रहेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, लेते हैं आपसे इजाजत, फिर मिलेंगे नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। Jharkhand news and analysis को आप इसी तरीके से देखते रहिए हर शाम पांच बजे। जय हिंद, जय भारत, जोहार Jharkhand, जय Jharkhand. अगले दिन फिर किसी अपडेट के साथ, नई वीडियो के साथ आपके समक्ष आएंगे। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, जोहार Jharkhand, जय Jharkhand.